तो शुरू किया जाए क्लास को तब तक आप लोग करेंगे अपने हिसाब से थोड़ा टाइम लगेगा नमस्कार साथियों मैं राज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार पीबियार स्टेडी में तो मित्रों जैसा कि आपको मालूम है आप लोग माले से काफी कुछ चर्चा कर चुके हैं आज थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे इसमें और आपका दूसरा चैप्टर है यानि 2.2 आज वह खतम होने वाला है ठीक है 2.1 जो है वह खतम हो गया है 2.2 में दो कुष्टन मैंने किया है अभी तक आप लोगों ने भी किया है और 2. 2.2 में केवल चार कुष्चन है तो तीन और चार आज हम लोग कर लेंगे यह चैप्टर खतम हो जाएगा ठीक है अब समझते हैं पहला कहरा कि सत्यापित कीजिए कि दिखाए गया मान निम्न लिखित इस्थितियों में यहां पर थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा था मैंने छो प्लास वन और इनके छोटकव जो दिये गए हैं वो क्या है माइनस वन अपान थिवी मतलब आप समझ रहो ऐसे पूछ रहा है कि सिद्ध कीजिए क्या सिद्ध कीजिए सिद्ध ये कीजिए कि भाईया फलाने आपके लड़के हैं जैसे आप से कोई कहे मतलब आपके पापा Demo's से कोई कहे कि सिद्ध कीजिए 20 साल आपका बेटा है अब बताको कैसे सिद्ध करेंगे आज करें मालूम है रॉन में बहुत सारे केस हो जाते हैं जहां पर यह सब नहीं हो पाता है क्योंकि और लोग के पास पैसा नहीं होता है तो बच्चा क्या कर रहा है? कुछ समझे मांज मे आ रहा है चलो सुन लेते हैं, मतलब की बात समझते हैं क्या करना है? इनको सिद करना है कि दिखाए गए जो मान है इनके क्या है? बहुपद सून्यक है सून्यक को क्या बहुत लेंगे? बच्चा, zero of polynomial इंग्लिस मीडियम वाले सीबसी बोर्ड वाले समझे ले जीरो आप पॉलिनॉमियल तो हमें यह प्रूब करना है कि जो बैलू दी गई है एक्स की वह क्या है इस पॉलिनॉमियल का जीरो है वह कैसे होता है देखो समझो अगर यह दिया गया मान हम इसमें पुट करेंगे रख चालिस तो लिखेंगे कि दिया गया मान इस पहुपद का सुन्यक नहीं है चलिए ट्राइ करते हैं आजओ फटा-फट तो बच्चा क्या करेंगे अब लोग हम इसमें मान रखेंगे चाहे तो यहां पर लिख लो कि यादी पी आफ माइनस वान अपान थ्री ऐसे लिख लो कोश्टाग में अच्छा लगेगा कामान तूनने आता है तूनने आता है तो तो पी आफ एक्स इक्वल थ्री एक्स प्लस वन का यह लिख लो कहानी लिख वा रहा हूं जरूरी है का यक्स बराबर माइनस वन अपान थ्री एक तूनने को होगा भईया हिंदी मीडियम वालों के लिए यह लाइन लिखना जरूरी इसलिए है क्योंकि अच्छा लगेगा जैसे दाल भाद बनाए हो और भईया उसको फ्राई कर लो अच्छा सा बढ़िया से लाह सुन पे आज मिला करके तामाटर आउ माटर डाल करके तो क्या हुआ रही तो वही डाल लेकिन उसका टेस्ट बदल गया बदल गया कि नहीं ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी और उसका टेस्ट कई गुना बदल गया तो वैसे इसमें है बच्चा तुम हल तो इसको करोगे मान तो निकालोगे सिद्ध भी करोगे लेकिन अगर ये लाइन लिख दोगे न तो ये फराई हो जायागा एक परकार से मतलब और अच्छा हो जायागा थिक है समझ गये ना विटा देखो दरशन कुमार तुमको इतना मार मारते हैं अगर हम यहां आफ-लाइन होते हैं तुम्हारी जी अफ नहीं तुम कभी यह वर्ड नहीं सुचते हैं इपने दिमाख में समझ रहे हो ना देखो जो कुछ नालायक टाइप के हैं वही कमेंट करते हैं एक काम करता हूं मैं यह बिना मतलब का ही तो कमेंट कर रहा है ना पढ़ो चाहिए तुम जाओ भाड में पढ़ोगे तो है नहीं मुझे मालू में 60 सिकेंड के लिए तुम्हें मैंने रोंक दिया चलो अब तु आप लोग मैं हट जाता हूं चलो स्क्रीन साट ले लो देखो यह ना लायक बोल रहा था कि क्या बोलो नहीं बोलना चाहिए छोड़ो जाने दो सब लोग सुन जाएंगे जो नहीं सुने वह भी हो गया चलो कि इसको हो गया लिख लिए इसको लिखने के बाद मैं मृता ओंगा स्क्रीन साट आप लोगों नहीं लिया तो ले लीजिए अब मैं मीटा करके आगे बढ़ता हूं चलिए ठीक है मैंने आपको पूरी कहानी बता दिया पूरा मंत्र बता दिया अब तुम अपने से कर सकते हो मतलब का काम समझो यहां से अपने से कर सकतो हैं अब यहां से हम P F minus 1 upon 3 निकालेंगे यानि इसका मतलब यह है कि जहां जहां पर x है वहां वहां पर minus 1 upon 3 रखोगे यह हो जाएगा 3 into minus 1 upon 3 और plus का 1 ठीक है बच्चा तो भाईया यह 3 से 3 कट जाएगा देखो गुड़ा में है ना ऐसे कट जाएगा यह है तो final में यह minus 1 ऊपर बचेगा और plus का 1 equal का हो जाएगा बबवा equal 0 हो जाएगा यह 0 आ गया ना तो आप लिखोगे क्या लिखोगे 0 हो गया बस बात खतम अब नीचे लिख दो आता है लिख दोगे ता अच्छा लगेगा आता है X equal minus 1 upon 3 बहुपद 3X plus 1 का तुन्यक है अब यह मैं हर एक में नहीं लिखूँगा यह पहला था इसलिए मैंने इसको सजाद हजा के आपके लिए करवाया है अब मैं सभी में नहीं लिखूँगा बच्चा ठीक है उतार लो इसको इसको इसक्रीन साट ले लो पहला हो गया मैंने पूरी कहानी बता दिया अगर तुम नहीं समझे तो वीडियो को बैख करके फिर से देखो बहुत अच्छे से बताया हूं पूरा दिल से बताया हूं च स्क्रीन साट ले लो चलो मैं भी खड़ा हूं अच्छा पोज पे चलो ले लिए खिचबह नहीं करोगे तम कब तक खड़े रहेंगे मिटाने भी चल रहे हैं तो यह हो गया आपका पहला का पहला पार्ट बच्चा अब इसका दूसरा पार्ट करते हैं हम लोग सिकेंड पा इसलिए अपना दिमाग अगर पढ़ाई में रखना है तो यहां पर रहो और नहीं तो तुम लोगों की यहां बिल्कुल जरूरत नहीं है हमें भीड़ नहीं बतोरना है हम जो संख्या बढ़ाने को बोलते हैं वह पढ़ने वाले बच्चों की तुम लेसे नालाइकों की न तुमारा टाइम बरबात करने के लिए नहीं चलो आगे चले और कि चलो तो इसका सिकेंड पार्ट देखो बेटा समझा जो इसकेंड पार्ट देखो पी आफ एक्स अच्छा चार से बताएं, तीन तुम्हारे काका करेंगे जिनको आ रहा है उनके छटपटी मची है P of X equal 5X minus का πाई देखो बच्चा इसमें का दिया है minus का πाई इसमें दिया है X का वैलू 4 upon 5 क्या दिया है? X equal 4 upon 5 यह मान रख करके आपको बताना है क्या यह 0 आता है नहीं आता है अगर 0 आएगा तो यह इसका सुन्यक होगा और अगर 0 नहीं आएगा तो सुन्यक नहीं होगा ठीक है? समझ में आ रहा ना सबको? सबको समझ में आ रहा ना बाबू? चलो तो अब हम क्या करेंगे इसके मान रखेंगे लाके इसमें ढखेल देंगे पी आफ जहां जहां एक्स है वहां वहां 4 upon 5 रखेंगे तो यह हो जायागा 5 इंटू 4 upon 5 माइनस का पाई यह पाई भाई लगा है सीधा सीधा पहले से मालूम चल रहा है यह नहीं होने वाला जीरो यह फोर माइनस पाई आएगा और अगर तुम्हें काम करो इसमें मान भी रख दो पाई का तब यह जीरो नहीं होगा तो आप लिखोगे वही लाइन जो मैंने लिखा था अब मैं पी आफ पोर अपान फाइब देज नाट इकल जीरो आता है आता है एकस इकल फोर अपान फाइब आता है एकस इकल फोर अपान फाइब दिये गये बहुपद दिये गये बहुपद पाच एकस माइनस पाई का सुन्यक नहीं है दिये गये बहुपद पाच एकस माइनस पाई का सुन्यक नहीं है ठीक है मिस्टर परफेक्ट बेटा पढ़ लो अगर तुम्हें आ रहा है तो थोड़ा सांत रहो जादा उचलो नहीं हां समझ रहे हो ना मुझे तुम्हें अकेले नहीं पढ़ाना ना मरे पास और भी हजार बच्चे देख रहे हैं उनको भी तुम्हें ख छल रहे हो नहीं चोड़ दो चार से बताओ पेपर में तुम्हारे जैसे ना ओपर को पैर करके लटक जाते नीचे को शिर कर के उनको आता नहीं है इसलिए जिए जट पटाओ नहीं कि जो आ रहाएं उसको भी करो आ हňं ना मैत कहता है न मुझे इतना रिवाईज करोगे मैं उतना ही आऊंगी रिवाईज जरूरी है खट पटाओ नहीं चलो ललित मीना आ रहा कुछ समझ में आयूस पांडे मुकेस अब सही है ना कमेंट थोड़ा धीर धीर आ रहा है तुम्हारे खुजली मच रही है चलो ठीक है तरड़ा पलो तुम थोड़ा देर तुम चैटिंग करो तुम ही को बलाग करेंगे बिटा दीपक समझ रहा हो ना तुम ही को बलाग करेंगे अभी देर नहीं है चौथा पार्ट तुम लोग खुद से बताओगे इसके आगे वाला मैं अकेले नहीं करूँगा अगर पढ़ना लिखना है तो समझो यहाँ पे देखो अगला यह दो पार्ट इसके हो गए तीसरा पार्ट है भाईया कह रहा है इसमें कि यदि पी आफ एक्स इक्वल गिवन क्या दिया भई एक्स का स्क्वायर माइनस वन इसमें दो बैलू दिया गया है एक्स इक्वल वन भी है और माइनस का वन भी है यानि आप क्या करोगे एक बार एक्स की बैलू वन पुट करोगे एक बार माइनस का वन पूट करोगे अगर P of minus 1 equal 0 आजाता है तो आप कहोगे minus 1 जो है वो x square minus 1 का एक सुन्यक है और अगर P of 1 ये भी 0 आजाता है तो कहे दोगे ये भी सुन्यक है मतलब जिसमें 0 आजाएगा कहे दोगे वो सुन्यक है जिसमें नहीं आएगा वो क्या है सुन्यक नहीं है ठीक है धेम राज सर्मा बच्चा देखो यहाँ पर कोई रैली नहीं हो रही है तो कोई राजनीतिक कमेंट से कोई मतलब यहाँ पर है नहीं ठीक है समझ गए न चलो तो अब हम एक-एक मान निकालेंगे चलो अच्छा तुम लोग बताओ मैं करूंगा नहीं बताओ तुम अब मैं बताया हूँ न पी आफ वन जहां जहां पर यक्स है वन रखो और मुझे यह बताओ जीरो आयेगा या नहीं हाँ या नहीं बोलो अतुल कुमार सबसे पहले बता रहे है राहू लिया दो देयो की दुकान बहुत अच्छा भई देवी की दुकान कहां से आ गए तुम हाँ तुमारी तो खोच जारी थी कई दिन से इधर यार जगा थोड़ा कम है यार जहाता इधर से हाँ चलो बिनोद म्यूजिक विसाल कुछ तो बता रहे हैं कि है और कुछ तो बता रहें नहीं है ठीक है बच्चा देखो समझो मैं बता देता हूँ जहां जहां पर एक्स है वन पूट करोगे बेटा तो यह ऐसे बनेगा फाइनल में वन माइनस वन इक्वल जीरो तो जो बता रहे थे हैं उनका सही है आप लिखोगे क्या लिखोगे अरे वही भाई लिख दो ना कुछ चनवत यही दिया था कुछ और था यक्स का स्क्वाइर माइनस वन था ठीक है आप लिखो क्योंकि पी आफ वन इक्वल जीरो इसलिए दिया गया मान एक्स बराबर वन बहुपद एक्स स्क्वाइर माइनस वन का एक सुन्यक है ठीक है क्या है सुन्यक है वैसे तो आपके उत्तरमाला में इसका आंसर हाँ या नहीं में दिया होगा बस मतलब सुन्यक है या नहीं है आपको हाँ या नहीं बताना है इसमें लाइश्ट में आप हाँ लिख तो तब भी सही है यह वल हाँ लिख दो बस ठीक है समझ गए ना तीयर कुमराडे बेटा तुम्हें बला कर दिया हूं मैंने ठीक है तीयर कुमराडे अब तुम कहीं और कुमरा हो जाके हां चलो निकल लिए अब तुम यह भाई हमारे आज टेक्निकल वाले कोई मुझे लग रहा है कमेंट नहीं देख रहे हैं इसलिए मुझे लग रहे हैं दिखाना पड़ेगा चलो समझो अगला वाला भी कर लोगे न चलो यह भी बता देता हूं छोटा सा है तो कुछ बच्चे कमजोर है तो पी आफ माइनस वन निकालोगे अब जहां जहां पर यक्स है माइनस का वन रखोगे तो माइनस का वन रखोगे त यह प्लस वन हो जाएगा माइनस वन फिर तो जीरो आजाएगा यानि दोनो है ना हाँ चलो लिखो इसको भी स्क्रीन साट ले लो फटा फट इसक्रीन साट लो मैं देखता हूं इसमें और कितना कुश्चन है 2.2 है इसमें अब मुझे लग रहा है सिर्फ एक है कुश्चन और बचरा है बस जल्दी स्क्रीन साट ले लो बचवा फटा फट ले लो ले लो तुरंद ले लो देर नहीं चलो कि तीन नंबर हो गया अभी एक ठीवर बचा है कि दोनों है ठीक है दोनों क्या है इसके तुन्यक है मतलब जीरो आप फॉलिनॉमियल पेदांत पांडे कुछ समझ में आ रहा है तो चौथा वाला कर लोगे कि नहीं सभी बच्चे बताओ हाँ या नहीं इसका next आपकी साथ पढ़ने में मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन पढ़ने वाले होता बना कुछ तो ऐसे कचरे जुड़ जाते हैं जिनको देख करके खून खूल जाता है उनको पढ़ने से कोई मतलब भी नहीं चौथा पार्ट कर लोगे हैं सभी कर लेंगे न लगबग पूजा कुमारी देखो बेटा NCRT की में बात कर रहा हूं जो में NCRT है प्राइबेट किताबों की बात नहीं कर रहा हूं जो मुख NCRT बुक है उसके एकार्डिंग चार कुश्चन है अगर आपकी कोई प्राइबे फिरा के लिकास सिंह राजपूत देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं नहीं लो सब कर दे रहे हैं तुम छाप लो हां छाप लो समझना नहीं एक को पहली बात तो टाइम से जुड़ते हैं नहीं है साथ बजे कलास सुरू होगी तो यह जुड़ेंगे एक गंटा है दोनों मान पर आपको ट्राई करना है चलो ठीक है देख लो मैं एक के बताओंगा इसमें का बस कक्षा दस का जो महत है बाबू वो चलेगा एक अगस्त से सुबह आठ बजे हमारी कोशिस है एक अगस्त से चलेगा कोशिस तो भरपूर है कि सब कुछ चले लेकिन क्या खोला कि यह हो जाएगा माइनस वन और यह प्लस का वन और यह हो जाएगा माइनस वन और माइनस का टू यह माइनस प्लस भहिया यह हो जाएगा जीरो और यह माइनस प्लस का हो जाएगा माइनस का तीन तो फाइनल में तो सब जीरो हो जाएगा ना तो आप लिखोगे हाँ हां ठीक है कि लिखोगे हां एक्स बराबर माइनस वन दिये गए बहुपद पी आफ एक्स एक्स प्लस वन इंटू एक्स माइनस टू का एक सुन्यक है देखो मैं बोल दे रहा हूं जो पढ़ने वाले लिखने वाले बच्चें वो लिख लेते हैं बहुत टाइम मिलता है जो एक्स बराबर माइनस वन दिये गए बहुपद पी आफ एक्स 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 प्लस वन इंटू एक्स माइनस टू का एक सुन्यक है बस हो गया ठीक है समझ में आ रहा है ना नीलिमा एको बच्चा जो भी नए साथी जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें बाबू आप लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते हो किवाल पढ़ते हो चले जाते हो फिर अगले दिन आपको कलाफ नहीं मिल पाती है यह मुसीबत ह जरूरी नहीं कि आपको रोज कलास मिल जाए इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और इससे थोड़ा हमारा भी होसला बढ़ता है कि भाई हां इतने बच्चे सब्सक्राइब कर रहे हैं थोड़ा एनरजी लेबल बढ़ता है हमारा भी यह तो आप लोग यह चलो तो पी आफ अब टू हम हर जगा जहां जहां यक से क्या रखेंगे टू रखेंगे इसको भी ट्राइ करेंगे तो चलो बच्चा मुझे यह बताओ अब तुम सभी यह दो माइनस दो यह हल करने पर जीरो आ रहा कि नहीं बताओ सभी बच्चे हल करने पर यह जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा है पर अंजलतिवारी ठीक है ठीक है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड़ चलो बताओ जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बिटा देखो आप सब्सक्राइब कर लो तो आप भी कमेंट कर पाओगे इसलिए आपका कमेंट नहीं आ रहा क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो और जो सब्सक्राइब नहीं कर रहा है वो कमेंट नहीं कर पाएगा अगर आपको यकीन नहीं देख बार अन सब्सक्राइब करके देख लो तुमारा चैट नहीं होगा तुरंद रुख जाएगा ठीक ना रामकिसोर प्रीतम रोट जीवम सुकला राजबीर गीता मोर्या पंकज यादो सनु हजारे चंद्रकांत पाठक आवाज कट रही इनकी भई पाठक जी क्या सब की आवाद तो ने कट रही है बहुत अच्छे बच्चे बहुत निर्चल यादो रामकिसोर अब आज नहीं कट रही है मैं सुन लिया ठीक है अब मत कहना चलो तो यह हो गया आपका यह कुश्चन ही खतम हो गया हाँ इसमें का कुछ कठीन वाला है वो मैं करवा देता हूँ बेटा चौथा पार्ट तो हो गया पाचमा पार्ट तुम खुद से कर लोगे मैं नहीं करवाओंगा छाठमा पार्ट चलो करवा देता हूँ पाचमा आपके लिए होमवर्क है पाचमा होमवर्क है खुद से करके बताओ देखो सीकेंड वो सवरी थार्ड कुईस्चन में भाइया आठ पार्ट है ठीक है थार्ड कुईस्चन में इसके आठ भाग है तो टाइम तो थोड़ा लगेगा ना कई भाग है इसके मतलब यह पापा है इनके आठ लड़िकां है अब तो सरकार हमारी नियम ला रही हम दो हमारे कि एक कि क्या बिनमना है कुछ आप लोगों को भी समझ में आए कि नहीं इसमें चलो पहले कुष्टन देखो आप लोग अभी समझना अभी टाइम बहुत बचा है वो सकता है आप लोगों के नियम टाइम तक नियम आ जाए कि हम दो हमारे कोई नहीं कि समझ रहे हो ना यहां पर इतना पापूलेशन हो जाएगी यह ऐसा रूला जाएगा भाई ना अब मना है यक्स इक्वल माइनस यम अपान यल यह मैं बता रहा हूं इसलिए चुकि इसमें यह यल यम बी सीडी दिया है तो हो सकता है तुम्हें कुछ दिक्कत हो इस वज़ा से मैंने इसको बताया है ठीक है चलो आर्मी तैयारी फिटनेस बहुत अच्छे दीपक यादो जोती यह मान लाकर एक्स की जगह पर रखोगे तो बच्चा यह एक्स की जगह पर ध्यान दो यहां पर यह समझने वाला है जहां पर एक्स है उसकी जगह पर तुम क्या रखोगे माइनस का यम अपान यल पुछ समझ रहो कि नहीं इसको थोड़ा और लंबा चौड़ा करके यह यल है ना यक्स की जगह पर हम क्या रख रहे है माइनस का यम अपान यल यह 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 हर में है यह अंस में है ठीक है बच्चा और यह प्लस का यम अलग से इक्ष्ट्रा में ठीक है अब यह यल से यह यल कट जाएगा गुड़ा में है अब कईसे कट जाएगा वो तु आग में लोहा डालोगे तो गरम होगा और उमें पानी डाल दो गया होगा तब बूत जायेगा ना तो बस वही से यह क्या होगा कि अब खतम हो जागा जीरो आ जाएगा आजये महंती कुछ समझ में आ रहा बच्चा देखो एक बात आप लोग समझ लो एक बात आप समझ लो कि आप लोग सभी बच्चे कलास को बिना कहे रोज लाइक किया करो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आती है जान लो मेरा दिल टूट जाता अंदर से एकदम लाइक जरूर किया करो ठीक है बही ऐसे मत मारो जीनो दो मुझे भी जब तक मैं थोड़ा एक्टिंग किया करूं तब तक तुम लोग स्क्रीन साट ले लिया करो अपने हो इसलिए बता दे रहा हूं बाकि नए बच्चों को नहीं बताता हूं समझ रहे हो ना कुष्चन हो जाए तो मैं कुछ और करने लगता हूं कि उधना देर में तुम समझदार हो स्क्रीन साट ले लो तुम्हें मालूम है कि इसके बाद मिटा के इसको लीप पोत क्या अगला करवाएंगे ना हूं चलो समझ गए ना कलपना यादो कुछ समझ में आ रहा है तो यह आपका हो गया इसमें का एकाद पार्ट और है जो बड़ा खतरनाक है मैं उसको भी करवा देता हूं है मैं का करना था मैं तो यह नहीं लिखा नीचे लिखो लिखो इसको करने के बाद नीचे लिखो ऐसे जैसे इसके पीछे वालें बताया हूं मैं नहीं बताऊंगो जाने दो इसमें आठ पार्ट है मैंने पांच पार्ट में सब बोल बोल के बताया चिला चिला के उसी तरह से इसमें भी लिख लो समझ रहो ना अगर अभी अभी जुड़े हो तो वीडियो को थोड़ा बैक करक दोनों वही हुआ यह लिख दोगे तब भी वही है अब थोड़ा बिस्तार से लिख दोगे तो थोड़ा अच्छा हो जाएगा है ठीक है चलो तो बच्चा यह आपका कितना हो गया अच्छा तभी इसमें कौनों बता रहा था आठ पार्ट है अरे गदों मैं वह आठ की नहीं बात कर रहा था मैं नया वाला कुश्चन की बात कर रहा था ना सत्मएं में देखो दिया है पी आफ यक्स इक्वल थ्री यक्स का स्कॉयर माइनस का वण यहाँ पर यक्स का दो मान दिया बच्चा, बड़ा खतरनाक है यह मान, बड़ा डेंजरस है यक्ठी तो ही दिया है, यक्ठी यह फलाने चाचा है, यह थोड़ा हूँ रही ठेह हुए है पहलें से यह दोनों मान बारी बारी इसमें रखके आपको बताना है कि जीरो होता या नहीं होता है ठीक है, परजापती सागर, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, प्रिये स्टूडेंट, दिल से धन्यवाद, दिल की गहराईयों से अंदर वाला धन्यवाद चलो, ठीक है, बहुत आगे बढ़ोगे, यह हमारी सुबकामनाएय है, चलो, तो अब क्या करेंगे, हम पहले एक बार माइनस का वन अपन अंडरूट 3 रखेंगे, और एक बार 2 अपन अंडरूट 3 रखेंगे, दोनों बारी बारी रखेंगे, अगर जीरो हो जाता है, तो ल नहीं है बस तो यह हो जाएगा पी आफ ए सुनो सबको था इंक्यू जो बोल रहा हूँ ना मैं सब लोग उनको नहीं बोला मैं उसको बोला जो लाइक कर रहा था नहीं तो सब लोग उसमें हिस्सा बटाओ चलो तो यह तीन जहां पर एक्स का स्क्वाइर है बच्चा उसकी जगह पर माइनस वान अपान त्री रखोगे ध्यान से देखो यह अक्स के चुर्की पर क्या लगा इसक्वाइर लगा है ऐसे समझे लो जैसे तुम्हारे पापा हैं और वो करजा ले लें कहीं दस करोण रूपया करजा ले लें उसके बाद कुछ दिन बार निपट जाएं तुम्हों को बुरा लग रहा तो मैं अपने इकमान लेता हूं चलो मानलो मारे पापा हैं और वो दस-बीस करोण कहीं करजा ले लिए हैं उसके बाद निपट गए तो क्या होगा उन करजा कौन देगा बताओ जो नियम होता है कि किसी भी पिता की संपत्ती जो होती है वो उसका उत्रा दिकारी उसका बेटा ही होता है अगर बेटा नहीं तो बेटी होती है यही होता है न लेकिन क्या है कि अगर वो संपत्ती बना के नहीं जाता बलकि एक बहुत गढ़ा खोद के जाता है तो उसका भ बहुत बड़ा करजा लेके गया तो उसके भी तुमी इस्तेदार हो तो मैं यह क्यों बताने लगा बीच में क्योंकि यहां पर बच्चा इनके खोपड़ी का लगा इसक्वायर लगा है अब इसकी जगह पर यह मान रखा जा रहा है तो यह इसक्वायर जो है ना इनकी उपर स रूप जाए कमिनटी इसको थोड़ा जाड़ने फूंकने दो इसके नजर लग गई तुम लोग ध्यान से इतना देख रहे हो यक्स कमान रखो माइनस का 1 अपान अंडर उट 3 इसका इसक्वायर क्योंकि यह इसक्वायर एक्स के उपर लगा था इसलिए इसके उपर लग गया और माइनस का क्या होगा 1 ठीक है अब बच्चा इसको समझने के लिए तुम्हें थोड़ा इधर चलना पड़ेगा साइड में आओ आओ जल्दी आओ उसको समझने के लिए थोड़ा साइड में आजाओ जिससे किलियर हो अब इधर मत देखना मैं इधर से इसको छुपा लेता हूँ क्योंकि मैं उल्टा लिख नहीं पाऊंगा समझो यह थोड़ा सा एक लच्मान रेखा खीच रहा हूँ इस अंदर में समझना इस रेखा के बाहर मत जाना देखो बच्चा जैसे अंडरूट तीन है न अगर हम इसका स्कॉायर करेंगे तो तुम जानते हो क्या होगा वह यह तीन का स्कॉायर करना तो तुम जानते हो हां तीन का स्कॉायर करना तो जानते हो यह भाई देखो आर्चीज की मज़ा मदलो हां यह चलता नहीं मैं इस ले इसको ऐसे ऐसे करता हूँ तो यह कितना आ गया अंडरूट नहों आया न और इसका वर्गमूल करोगे बचवा तो तीन आएगा तो कुल मिला करके हम तुम्हें यह सिखाना चाहते हैं कि अगर कोई भी नंबर है जिसका अंडरूट पर चिन लगा है अंडरूट लगा है अंडरूट लगा है और उसके बाद क्या है अंडरूट लगा है लेकिन उसका स्कॉयर है तो तुम डारेक्ट उस नंबर को लिख सकते हो बस यह सब पूरी कहानी लिखने से अच्छा है तुम डारेक्ट तीन लिख दो बस यानि इसका मान क्या तीन होगा समझ गए ना है और देखो अगर अंडर रूट में पांच का स्क्वायर लिखा है तो बच्चा इसका मान क्या होगा पांच होगा कि यह याद रखना मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहां पर अभी हल करेंगे मान रख देंगे तो तुम छट बटाने लगो गया कई से होई गई हां समझ गए ना हुँ कि लोगता वीडियो को टक पटा करा है कि मैं जाम हो गया का भाई कैमरा इस नाट बीजिबल फ्री जो रहा वीडियो अच्छा ही है मतलब यात बटाओ मुझे लग रहा है कि रुका उआ है तो टेंस्न मतले लेना तुरंत मैं हीलने वाला लंस जाम नहीं हुआ हूँ अभी मैं जिंदा हूं कि तुम्हंदा पर छलुघ और हम गया देखक कोपड़ी घी लह सुबहरे से नादा है मुझे कभी तो आराम करने थे भाई मैं इंसान हूं नहीं ठाग रहा हूं यह डिबाइस होके ठाग जा रहे हैं मैं क्या करूँ इसमें मेरी क्या गलती है चलो चलो ठीक है अब चलने लगा होगा ना चलने लगा ना बेटा परसांत कुमार जैसे तुम हीना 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 कर रहे हो ना वैसे अभी तुम हीना होगे अभी देर नहीं है रुको परसांत कुमार तुम्हें लास्ट वार्निंग दे करके पांच मिनट होल्ड किया गया ठीक है चल बेटा प्लस हो जाएगा यह प्लस हो जाएगा नीचे क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा और यह माइनस का वन तो यह कट जाएगा तो यह फाइनल में जो बचेगा भाईया बबुआ वह बचेगा वन माइनस वन और फिर जीरो आ जाएगा क्या जाएगा जीरो अले सुन्दर बताया है चुकि पी आफ माइनस वन अपान अंडर रूट 3 इक्वल 0 इसलिए दिया गया मान एक्स बराबर माइनस वन अपान रूट 3 दिये गया बहुपद पी आफ एक्स एक्वल 3 एक्स काई स्कॉयर माइनस वन का एक सुन्यक है कि थोड़ा सा बुद्धी लगाओ लिख लोगे बुद्धी नहीं लगाओ तो लटके रहोगे चाटा गट्टा जैसे हां समझ लो चलो जंदन बर्मा कि समझ में आ रहा ना बच्चा वापस आ गया वापस आने दो देखो मैं इनको एक मौका देता हूँ जिंदगी हर किसी को एक मौका देती है न तो जो भी यहां गलती कर रहा बेटा उसे मैं एक बार 5 मिनट के लिए रोकता हूँ उसे एक मौका मिलता है कि देखो समल जाओ बच्चा तुम्हें एक वार्न जाएगा सेवा से बाहर हो जाओगे फिर जलो कि आज मैं तीसरा ही करवा भी पाऊंगा चाउथा कुश्चन नहीं होगा क्योंकि तुम लोग चाहते हो मैं सभी करवा हूँ अब इसमें तुम्हें सब मिटा दिया अगला मान लिखके खुद से कर लेना इसमें एक और मान द थे डिए अब दोबटा रूट करके इसे कर लेन अगर जीरो आ जाएगा तो लिख देना किए इसका क्या है तुनिक है अगर जीरो नहीं आएगा तो लिख देना सुन्यक नहीं है बस हो गया चलो राजा बाबू बच्चा कुछ नहीं रूक रहा है अब तुम फालतू की नटंकी न करो चल लो तो मैं इसको मिटाता हूँ अब यहां से समझो बटा एक मिनट एक बात सुनो तुम लोग भाई कलास को बाबू लाइक करो यार ऐसे मज़ा नहीं आरे ठीक है जुतने भी नए बच्चे हैं चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें बिल्कुल फ्री यूटूब पर पढ़ो रोज साम को सात बज़े से लेकर सात बच कर चालिस मिनट तक सात बच कर चालिस मिनट तक हम 25-19 देर तक पढ़ा देते हैं वह हमारी खुसी है हाँсят चालीस तक होती है किसी साम को साथ से साथ चालीस टाइम याद रखना रोज के लिए याद रखना कशिती इस एकस का मान दिया है बच्चा यह सका मान उन अपां टू दिया है क्या दिया है x का value 1 upon 2 दिया गया आपको x की value 1 upon 2 पुट करना है if the value of phi of minus इंगलीज के चक्कर में उल्टा हो जा रहा है सुनो if the value of phi of 1 upon 2 is equal 0 then this given value x equal 1 upon 2 will be 0 of polynomial 2x plus 1 अरे इंगलीज बोलने की practice कर रहा हूँ तुम लोग भी समझ जाओ थोड़ा मोड़ा समझ में आया ना कुछ उल्टा पुल्टा की नहीं देसी भासा में समझ लो कि अगर दिया गया मान x का जो है एक बटा 2 इसको रखने पे 0 आता है तो यह दिया गया मान एक बटा 2 दिया गया बहुपद 2x plus 1 का एक सूनेक होगा समझ गये ना पंसी का कुछ समझ में आ रहा है कि दाती ची आर रही उतना देर से तो देखो भाई आज का जो टाइम है यह ओबर हो गया अब तुम लोग यह बताओ सबसे पहुए मुझे अपना परिचया करवादो यह आप कहां से हो हाऊ बताओ जल्दी से ऐस पांदे बच्चा पढ़ लो rouge rouge पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो बस आप लोग जल्दी से फटा-फट ये बताओ कि आप जितने भी बच्चे यहां पर जुड़े है आपका सहर कौन सा है वही किस सहर से आयो आप जैसे हमारी जो कलास चल रही आप देख पा रहे हो यह कुम्ब नगरी परियाग राथ से मतलब जिसे तुम पहले इलाबाद के नाम से भी जाना करते थे इतिहास में तो आप लोग का सहर कौन सा है आप लोग का जिला कौन सा है और गाओं मत बताना नहीं तो यह बड़े कमीने टाइप के हैं घर पहुंच जाएंगे सुबेरे सुबेरे हां तो भलाने कलास देखत र इस मुझे नहीं पता भाया तुम बताओ जियो कुमार परजाबती बनारस से हैं कुकबित मीना हैदराबाद से हैं बड़ी दूर से पांदा उत्रपर्दे से लर्निंग गेमिंग डॉन है और राजस्थान के साबला यह रूबी दुबेदी हैं महां से रेनु चोधरी यू बर्मा कद मुझे में मालूम इनकाव महाला पता निकाह बता रहें यह रहिए रेस्दिली से हैं केषव दूबे whip मएनपुरी से हैं भारा ब Гय हर्थजी- pub महें stitch मिंया-फॉर्म्पम ईयॉद्ध्यार्म धूर्मद्र मनोज जी हर्दोई से हैं वी posição कि ये किवल आ मभी हू म कर रहे हैं बस अभी इनके दिमाग में थोड़ा थोड़ा घूम रहा है जीता मौर्या आजमगर्ड यूपी मतलब उत्तरपर्देश एक यादो सीता मड़ी से हैं पहीं टी एस जी फैन मोर टी एस जी ये गाजीपुर से हैं ये इनका नाम है इतना बड़ा कुछ लोग तो समझेने पाएंगे का बोल रहे हैं जीते अंद्र ये भी गाजीपुरी उपी से हैं और साहजहां पुरु उत्तरपर्देश से हैं भाई आरंतिवारी क्यों साहजहां पुरु उपी में है ना लंदन में नहीं है ना बंसीका राजस्तान के नागवर से हैं उस नहीं पाओगे असम मलीक यूपी के सहरनपूर से हैं और लारं चौधरी रजस्तान से हैं पूजा दंगी यंपी के राजगड़ से हैं नीवारी मद्य पर्देश से परवेंद्र कुसवाह जुड़े हैं मीना बर्मा उत्तर पर्देश क्या है पता नहीं कौन से जिल्ले से लिखी नहीं है प्रियंका भई पर्याग्राज से हैं पडोसी है तो यह मत समझे से हमारे अगल वगल से हैं मुझे नहीं मालूँ पर्याग्राज बहुत बढ़ाया है और हीना अभी यह देबेस को डून रही है इनको जरूरत है इनको मतलब को बात नहीं बता रहे हैं ओम क्रियेशन यह भी पर्याग राज्स से हैं मोनिका निसाद अभी यह फ्रेंड को बाय कर रही है और विद्या संकर यूपी के गोरखपुर से हैं मैं अच्छा इसमें देख रहा हूं तो मेरा तेरा दिख रहा है का ऐसे देखूं लेकिन मैं इसको फॉनवा कब देखूंगा कमेंट तो भी देखना है न यूपी छपपन महराज गंज से हैं अर्बिंद चौध चक्रवर्ती और मंदाकनी सूर्यवंसी महराष्ट्रा से हैं लाता और जले से देखो बच्चा कलास खतम हो गई बाबू जो नए नए अभी जुड़े हैं सोच रहे होंगे यह कौन नो टंकी हो रही यहां पर पढ़ाई लिखाई हो नहीं रही यहां पर तो वकईती हो रही यह कलास का टाइम था साथ बचकर 45 मिनट तक 40 मिनट तक होत आते हैं ममी ममी आज ना गुरुजी हमारे सहार के नाव बोलत रहे हैं तो इसलिए और थोड़ा मुझे भी अच्छा लगता है वस्ति से हैं भाई सोहन जी और ओम मिस्रा परियागराज से ही है धरखंड के धनबाद जिल्या से यह कौन सा नाम है भाई नीलीमा दास नाब्या गुपता कानपुर यूपी से हैं बहुत बहुत धन्यवाद इतने सुईट तो नहीं हैं बहुत कड़वे हैं अभी आपने देखा कहा मुझे रवी संकर परताबगर उत्तर परदेश परजापती सागर जारखंड के नेग्रो पटना से हैं कनिया कुमार बच्चा देखो एक एक बार बताओ यार तुम लोग तो इतना एक्सपर्ट हो ना कि मैं पूरा दिन रात पढ़ता रहूं खतम नहीं होगा कुछ बच्चे ना फिर कमेंट कर रहे हैं फिर कर रहे हैं अभी तुम आने रोंक रखा है एक बार इनका बिकराल रूप तो अभी तुम द बद्ध कर दिया जो सवलो मोड लगाया था अब तुम लोग देखो कितना तेज कमेंट कर सकते हो पर अब हर जाए हैं और यह बताओ ब्दाओ असमज में आया तो अरु जो मैंने बताया समझ में आया कि है आप संतुष्ठ हैं या नहीं है अगर इस पूरी हमारी थोड़ा थाड़ा कम हो गया तो नो थोड़ी मैंने ज्यादा एक्टिंग कर दिया तुम्हें और नहीं समझ में आए तो आठ और बिल्कुल लग रहा है फाल पुग बखवास है तो दूचान नमबर दे दो बस हाँ कि इतना मिलेगा भाई कुछ तो मिलेगा कि नहीं तो चलें आप देखो कमेंट सही सही का रहा है अभी तक अरे दो धाइस हो थे तब मैं रोका था इनको ना बान के रखा था जैसे गमों देखे हो ना गईया भाईसिया होती है बहुत बागती है देकिन उसको एक मोटा जंजीर में खूटा लगाक बान दिया जाता है तब उस सीधा रहती है बह conflicts कि यह अभी तक कुमेंट कर रहा है इतना कमेंट कर रहे सैंजी कर दिया जानि में एक मिनट के पहले किसी को कमेंट अताए नहीं अब देखो सब मार उताव ले थे अमने हमने कमेंट बास करते हैं मतलब कि वह है कि PBR study पर जो कख्छा 10 के बच्चों की कलास है वह एक अगस्त से चलेगी बच्चा यहां पर चीज और सुन लो आप सभी यह चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना PBR study 3.0 क्योंकि यह कख्छा 9 और 10 वाला चैनल यही है यह तो एक्चुली 10 के बच्चे 9 के इसमें एक बढ़ गए इसलिए यहां पर चलने लगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे कि इसमें आपको सारी कलासे मिलेंगी यह लाइब सेशन 9 का इसी चैनल पर ट्रांसफर होने वाला है बहुत जल्दी ही हम आपको सूचित करेंगे कि यह कलास इसी चैनल पर कि आप सभी बच्चे PBR study का टेली गराम चैनल जॉइन कर लेना यह दो काम करना है टेली गराम इसलिए जॉइन करना है कि तुम्हें कलास का लिंक मिल जाएगा डेली